नमस्कार, आप देख रहे हैं News24, मैं हूं विपनेश माथुर और आज 10 बजे के बुलेटिन की शुरुआत कर रहे हैं बड़ी खबरों के साथ। और पहली बड़ी खबर आपकी टीवी स्क्रीन पर यूपी के Kasganj से। यूपी के Kasganj कांड के मुख्य आरोपी मोती धीमर को आज सुबह पुलिस ने तकरीबन साढ़े तीन बजे मुठभेड़ में मार गिराया है। पुलिस का यह दावा है कि आज सुबह काली नदी के पास बदमाश और पुलिस के बीच मुठभेड़ हुई थी, encounter हुआ था, जिसमें दोनों तरफ से खूब गोलियां चली हैं। गोली लगने से घायल बदमाश की पहचान मोती धीमर के रूप में हुई है। धीमर को इलाज के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उसकी मौत हो गई। मोती के पास से दरोगा से लूटी गई पिस्टल भी बरामद की गई है। दो तस्वीरें इस वक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर, ये मौके से तस्वीर आप देख रहे हैं जहां पर encounter को अंजाम दिया गया। मोती धीमर पर एक लाख का इनाम घोषित किया गया था और आपको यह भी बता दें कि धीमर और उसके साथियों ने 9 फरवरी को यूपी पुलिस के दरोगा और एक सिपाही को किडनैप कर बुरी तरह से पीटा था और जिसमें सिपाही की मौत हो गई थी। दरोगा बुरी तरह से इसमें जख्मी हो गए थे, जिन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया। दोनों पुलिस वाले शराब माफिया मोती के घर पर वारंट चस्पा करने गए थे, लेकिन धीमर ने अपने साथियों के साथ मिलकर पुलिस को बंधक बना लिया और बर्बरता के साथ उनके साथ मारपीट की गई सुनसान जगह पर जाकर। बाद में मामले की जांच के लिए एसआईटी, जी हां, एसटीएफ की पांच टीमें समेत पुलिस और एसओजी की कुल बारह टीमें गठित की गई थी। खुद सीएम योगी आदित्यनाथ और डीजीपी एचसी अवस्थी घटना की मॉनिटरिंग लगातार कर रहे थे और आखिरकार बारह दिन बाद पुलिस को यह कामयाबी मिली है। दो तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर इस वक्त और संवाददाता विमल कौशिक इस वक्त इस खबर पर लाइव मौजूद हैं। विमल, बारह दिन बाद, घटना के बारह दिन बाद पुलिस को कामयाबी मिली, कैसे encounter को अंजाम दिया गया, कैसे सूचना मिली, पूरी जानकारी।
जी बिल्कुल, देखिए प्रमेश, लगातार नौ तारीख से ही जिस दिन ये घटना हुई थी लगातार मोती की तलाश की जा रही थी। यहाँ तक कि उसकी तलाश में जो उसके करीबी रहे हैं उनको भी हिरासत में लेकर पूछताछ की गई, लेकिन लगातार ठिकाने बदल रहा था। मोती धीमर की जानकारी कल पुलिस को देर शाम लगी कि मोती धीमर जो काला नदी का इलाका है सिद्धपुरा में, वहां पर एक सुनसान इलाका, वहां पर छुपा हुआ अपने एक साथी के साथ, जिसके बाद पुलिस की तीन चार टीमें अलग अलग तरफ से उसको घेरने के लिए गई और उसको जब पुलिस ने गिरफ्तार करने की कोशिश की तो उसने फायरिंग कर दी, क्योंकि वो उसके पास पुलिस का हथियार भी था जो उसने दरोगा से लूटा था जिस दिन इस पूरी घटना को अंजाम दिया था, और उसके साथ ही उसके पास अपना भी अवैध असले थे। उसने तुरंत पुलिस की टीम पर फायरिंग की और जवाब में पुलिस ने भी जब फायरिंग की उसमें वो घायल हो गया, लेकिन उसको जब तक अस्पताल ले जाया जाता उसकी मौत हो चुकी थी। पुलिस लगातार इसकी तलाश कर रही थी और जिस दिन ये घटना हुई थी नौ तारीख को, उसके बाद ही उसके भाई को अगले दिन ही उसी जगह पर नंगला धीमर इलाके में ही उसको मार दिया गया था और तभी से लगातार इसकी तलाश कर रही थी। इसके एक और साथी नवाब, जिसको दो दिन बाद गिरफ्तार किया गया था, लेकिन अब जानकारी आ रही है कि मोती के साथ उसका एक और साथी वहां पर था जो इस पूरी घटना में इन्वॉल्व रहा है। वो मौके का फायदा उठाकर वहां से भाग निकला है। फिलहाल पुलिस उसकी भी तलाश में जगह जगह दबिश दे रही है और पुलिस को उम्मीद है कि जल्द ही इसमें और भी जो लोग बचे हुए हैं उनकी भी गिरफ्तारी की जाएगी, उनकी भी धरपकड़ की जाएगी।
ठीक है विमल, आप अपनी नजर बनाए रखिएगा। ये पुलिस के लिए बड़ी कामयाबी है। घटना के बारह दिन बाद मोती धीमर का एनकाउंटर कर दिया गया है उसी काली नदी के पास जहां पर उसके भाई का एनकाउंटर हुआ था। Kasganj में क्या हुआ था ये पूरी डिटेल आपके सामने।